तो स्वागत है दोस्तों Vinay Wisezone study में। आज हम लोग यहाँ पर biology के बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर ह्यूमन आइज़ मानव नेत्र के बारे में डिस्कस करेंगे और इससे लगातार क्वेश्चन में एग्ज़ाम में आपके लगातार इसके क्वेश्चंस बनते रहते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग यहाँ पर कुछ एक्सप्लेनेशन देखेंगे, उसके बाद हमने आप, आपके लिए 25 क्वेश्चंस की सीरीज़ रखी है और इसके माध्यम से आप अपना रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। आप अपना चेक कर सकते हैं कि कितना मैं इस टॉपिक में तैयार हूँ, ठीक है। चलो तो सबसे पहले हम एक एक करके उसकी एनाटॉमी करेंगे और अलग-अलग पार्ट को पहले मैं समझा देता हूँ, उसके बाद मैं उसके काम बता देता हूँ, उसके बाद फिर हम लोग एमसीक्यू लगाएंगे, ठीक है। तो ये ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं ह्यूमन आइज़ की बात करूं तो ह्यूमन आइज़ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है हमारे आ, शरीर की, बॉडी की, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके बिना हम कलरफुल वर्ल्ड को तो देख ही नहीं सकते, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पर ह्यूमन आइज़ की, ठीक है, मानव नेत्र की बात करूँ तो ये तीन जो है हिस्सों से मिलके बना होता है। तो पहला हिस्सा क्या है तुम्हारा, जो ब्लू कलर में दिखाई दे रहा है वो है स्क्लेरा। फिर दूसरा हिस्सा क्या है, कोरोइड, और तीसरा हिस्सा है रेटिना। तो ये क्या है? ये है ह्यूमन आइज़ की जो है तीन लेयर होती हैं, ठीक है। जो कोई भी जो आंख होती है वो तीन लेयर से मिलके बनी होती है। कितने? तीन लेयर से मिलके बनी होती है, ठीक है। तो पहली लेयर क्या है, सबसे ऊपर वाली जो लेयर है ब्लू कलर में, उसे बोलते हैं हम लोग क्या, स्क्लेरा। क्या बोलते हैं? स्क्लेरा बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है बीच वाली लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं, कोरोइड। क्या बोलते हैं? कोरोइड बोलते हैं, ठीक है। और सबसे जो लास्ट वाली जो लेयर होती है उसे हम बोलते हैं रेटिना। क्या बोलते हैं? रेटिना। और रेटिना ही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है, जहाँ पर किसी भी ऑब्जेक्ट का इमेज बनता है वो है रेटिना, ठीक है। ह्यूमन आइज़ में, मानव नेत्र में कौन से हिस्से में इमेज बनता है, तो वो है रेटिना। क्या है? रेटिना, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लेयर जान ली है कौन कौन सी है। पहली लेयर है आपकी, पहली लेयर कौन सी हो जाएगी आपकी, स्क्लेरा, और दूसरी लेयर हो जाएगी आपकी कोरोइड, और तीसरी लेयर हो जाएगी आपकी क्या, रेटिना, ठीक है। कौन सी हो जाएगी? रेटिना, ठीक है, ध्यान रखना। आगे अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कॉर्निया की बात करूँ मैं यहाँ पर कॉर्निया की, तो कॉर्निया हमारे मानव नेत्र का ट्रांसपेरेंट पार्ट होता है, ठीक है, जहाँ पर प्रकाश पहली बार एंटर करता है। एक क्वेश्चन बनता है कि प्रकाश मानव नेत्र के किस हिस्से से एंटर करता है, प्रवेश करता है, तो वो है कॉर्निया, ठीक है। तो कॉर्निया एक ट्रांसपेरेंट हिस्सा होता है जहाँ से पहली बार प्रकाश पर अपवर्तित होता है। ध्यान रखना, अपवर्तित होता है, ठीक है। रिफ्रैक्शन होता है, लाइट का क्या होता है, फर्स्ट टाइम रिफ्रैक्शन होता है, अपवर्तन होता है। रिफ्रैक्शन क्या होता है बेसिकली, तो रिफ्रैक्शन बेसिकली होता है कि लाइट का मुड़ जाना, अपने रास्ते से लाइट का मुड़ जाना, ठीक है। जब कोई लाइट विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अपने रास्ते से मुड़ जाती है, और इस घटना को हम क्या बोलते हैं? अपवर्तन, refraction. When light comes from rarer medium to the denser medium, it tilted towards the normal, ठीक है। So that's event is called refraction, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आयरिस की, ठीक है, आयरिस की मैं बात करूँ तो आयरिस क्या है? आयरिस को हिंदी में बोलते हैं परितालिका। क्या बोलते हैं? परितालिका। क्या बोलते हैं? परितालिका। ध्यान रखना, परितालिका बोलते हैं इसको, ठीक है। अब परितालिका क्या करती है, आयरिस क्या करती है? तो आयरिस एक्चुअल में हमारी आइज़ का एक मस्कुलर हिस्सा होता है, एक मसल से बना भाग होता है, और यही क्या करता है, हमारी आँख के बीचों बीच जो काला हिस्सा होता है, आपने कई बार अपने आईने में देखा होगा, अपनी आईज़ के बीचों बीच जो काला हिस्सा होता है उसे हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर इस वाले हिस्से में, काले वाले हिस्से में, यहाँ पर मैं दो मिनट बना के बताता हूँ आपको मैं, यहाँ पर, ठीक है। तो इस वाले हिस्से में हमें क्या दिखाई देगा आपको, प्यूपिल दिखाई देगा आपको बीचों बीच, ठीक है। और इस हिस्से को हम क्या बोलते हैं, प्यूपिल बोलते हैं, पुतली बोलते हैं। क्या बोलते हैं हिंदी में इसे बोलते हैं पुतली। क्या बोलते हैं? पुतली। और ये क्या करता है, पुतली क्या करती है, पुतली का साइज़ छोटा और बड़ा होता रहता है प्रकाश के आ, हिसाब से, ठीक है। जैसे आप अगर अंधेरे कमरे में जाएंगे तो पुतली का साइज़ जो हो जाता है वो बढ़ जाता है, ठीक है। अगर आप प्रकाश में जाएंगे तो पुतली का आकार छोटा हो, हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इस पुतली के आकार को छोटा और बड़ा करने का काम कौन कर रहा है? आयरिस। कौन कर रहा है? आयरिस, ठीक है। आयरिस पुतली से कनेक्टेड होता है जो कि लाइट के अमाउंट को कंट्रोल करता है। किसको छोटा और बड़ा करके? वो है पुतली को, यानी प्यूपिल को छोटा और बड़ा करके कौन कंट्रोल कर रहा है लाइट के अमाउंट को अंदर जाने से आंख के, तो वो है आयरिस। कौन? आयरिस, परितालिका, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। आगे डिस्कस करते हैं। अगर मैं बात करूं लेंस के बारे में, किसके बारे में? लेंस के बारे में। एक क्वेश्चन बनता है इस पर कि बताओ मानव नेत्र में कौन सा प्राकृतिक लेंस पाया जाता है? तो मानव नेत्र में कौन वैक्स लेंस पाया जाता है, यानी कि उत्तल लेंस पाया जाता है। कौन सा लेंस पाया जाता है? उत्तल लेंस पाया जाता है। कौन सा? उत्तल लेंस पाया जाता है, ध्यान रखना, उत्तल लेंस पाया जाता है, ठीक है, ठीक है। अगर मैं बात करूं उत्तल और अवतल की, तो मैं बात करूं यहाँ पर ये, ये कुछ इस तरीके का होता है अवतल, दो मिनट रुकना, ये जो होता है बीचों बीच, बीच से बिल्कुल पतला होता है और साइड वाइज कैसा होता है, मोटा होता है, और इसे बोलते हैं अवतल लेंस। इसे बोलते हैं हिंदी में अवतल और इंग्लिश में बोलते हैं कॉन्केव, ठीक है। अगर मैं बात करूं उत्तल लेंस के शेप की तो कुछ इस तरीके से होगा, होगा, बीच में मोटाई ज़्यादा होती है और किनारों पर मोटाई कम होती है, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स बोलते हैं, और इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं कॉन्केव और इसे बोलते हैं कॉन्वेक्स, ठीक है। चलो तो आगे हम डिसाइड, आगे हम देखते हैं, ठीक है। आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि यहाँ पर क्या भरा होता है, एक्वस ह्यूमर, ठीक है। एक्वस ह्यूमर कहाँ भरा होता है, ये वाला हिस्सा जो दिख रहा है कॉर्निया, कॉर्निया और लेंस, कॉर्निया और लेंस के बीच में एक द्रव भरा होता है जिसे हम बोलते हैं नेत्रोद। क्या बोलते हैं, नेत्रोद। क्या बोलते हैं, नेत्रोद, ठीक है। हिंदी में क्या बोलते हैं, नेत्रोद, और इंग्लिश में बोलते हैं एक्वस ह्यूमर। ये एक लिक्विड होता है जो कि कॉर्निया और लेंस के बीचों बीच होता है। ये लगातार कॉर्निया और लेंस के बीच में एक प्रेशर डाल रहा होता है, ठीक है, ठीक है, और हमारी आईज को थोड़ा सा लिक्विड रूप में रखता है, ठीक है। चलो आगे हम डिस्कस करते हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पर विट्रियस चैम्बर की, किसकी बात करूं मैं, विट्रियस ह्यूमर की बात करूं, विट्रियस ह्यूमर, ठीक है। ये भी एक क्या होता है, लिक्विड के फॉर्म में होता है जो हमारी आईज के अंदर होता है, ठीक है, ठीक। अगर बात करें यहाँ पर रेटिना की, तो रेटिना वो हिस्सा है आँख का जहाँ पर हमारे अंदर जो है इमेज बनता है, ठीक है। किसी भी वस्तु का इमेज आँख पर कहाँ बनता है, तो वो है रेटिना में बनता है। कहाँ पर बनता है, रेटिना पर बनता है, ठीक है। इमेज फॉर्मेशन कहाँ पर होती है, ऑन द रेटिना, ठीक है। लेकिन एक क्वेश्चन बनता है कि रेटिना पर कैसा इमेज बनता है, तो याद रखना हमेशा उल्टा बनेगा और वास्तविक बनेगा। कैसा बनेगा, उल्टा और वास्तविक बनेगा। कैसा बनेगा, उल्टा और वास्तविक बनेगा, ठीक है। इन्वर्टेड और रियल बनेगा। कैसा बनेगा, इन्वर्टेड, ठीक है, इन्वर्टेड एंड रियल बनने वाला है। कैसा बनने वाला है, इन्वर्टेड और रियल, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछते हैं कि रेटिना पर कैसा इमेज बनता है, तो उल्टा और रियल बनता है, ठीक है, वास्तविक बनता है, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद ये ऑप्टिक्स नर्व्स क्या होती है, ऑप्टिक नर्व्स, एक चीज़ और यहाँ पर डिस्कस करना है यहाँ पर कि ऑप्टिक नर्व्स क्या है, ठीक है। ये जो दिखाई दे रही है ऑप्टिक नर्व्स, ऑप्टिक नर्व्स, ठीक है। और ये जो ऑप्टिक नर्व्स होती है यही सारा कुछ जो है मैसेज लेके जाती है हमारे ब्रेन तक, ठीक है। जो भी कुछ यहाँ पर इमेज बन रही होती है रेटिना पर, जो भी सिग्नल मिले हुए हैं वो सिग्नल कहाँ पर, किसके माध्यम से जाते हैं, ऑप्टिक नर्व्स के माध्यम से हमारे दिमाग ब्रेन तक पहुँच जाते हैं, ठीक है।
उसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पर ये और क्या बचा हुआ है यहाँ पर, हाँ एक चीज़ और यहाँ पर एक चीज़ है यहाँ पर, वो है आ, इस वाले हिस्से में यहाँ पर क्या होता है, एक जो हो ब्लैक स्पॉट होता है। क्या होता है? ब्लैक स्पॉट, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं? ब्लाइंड स्पॉट। क्या बोलते हैं? ब्लाइंड स्पॉट। क्या बोलते हैं? Blind spot. अगर आपका इमेज इस ब्लाइंड स्पॉट पर बनता है तो आपको वो ऑब्जेक्ट नहीं दिखने वाला, ठीक है, क्योंकि इस हिस्से पर रॉड्स और कोन नहीं होते। क्या नहीं होते हैं? रॉड्स और कोन्स नहीं होते हैं, ठीक है, रॉड्स और कोन नहीं होते, ठीक है, ध्यान रखना, रॉड्स और कोन नहीं होते, ठीक है। ये रॉड्स और कोन क्या होते हैं? तो रॉड्स और कोन हमारे रेटिना पर पाए जाने वाली दो सेल्स होती हैं। क्या होती हैं? दो सेल्स होती हैं, कोशिकाएँ होती हैं, ठीक है। हिंदी में क्या बोलते हैं इनको? रॉड्स, कोन को बोलते हैं शंकु, कोन को बोलते हैं शंकु, और इसको बोलते हैं शलाका। क्या बोलते हैं? शलाका, ठीक है। अगर मैं बात करूं इन दो सेल्स के काम की, इनके फंक्शंस की, तो कोन जो होता है हमारे आई के रेटिना के अंदर शंकु, इसका काम होता है, ये बेसिकली फोटो रिसेप्टर होते हैं। क्या होते हैं? फोटो रिसेप्टर होते हैं। कोन का काम होता है जो प्राइमरी कलर होते हैं, ठीक है, जो हमारे प्राइमरी कलर होते हैं, कौन से primary colour? Red, blue and green, ठीक है, रेड ब्लू ग्रीन, इनको डिटेक्ट करना कोन का काम होता है, ठीक है। ये जो हम कलरफुल चीज़ें देख पाते हैं वो कोन की वजह से देख पाते हैं। किसकी वजह से? कोन की वजह से, ठीक है। अगर मैं बात करूँ रॉड्स की, तो रॉड्स का काम होता है only white and only white और ब्लैक को डिटेक्ट करना, ठीक है, ओनली वाइट और ब्लैक को डिटेक्ट करना, ध्यान रहेगा। वाइट और ब्लैक का काम डिटेक्ट करने का काम किसका होता है? रॉड्स का। किसका होता है? रॉड्स का काम होता है। किसका होता है? रॉड्स का, शलाका का, ठीक है। और प्राइमरी कलर जिसे प्राथमिक रंग कहते हैं, लाल, ब्लू और ग्रीन जिसे हरा कहते हैं, ठीक है, इसको डिटेक्ट करने का काम हमारा शंकु का होता है, कोन का होता है, ठीक है। और वाइट और ब्लैक का काम डिटेक्ट करने का काम किसका होता है? शलाका, रॉड्स का। और ये क्या होती हैं? दो फोटो रिसेप्टर सेल होती हैं। ये कहाँ मौजूद होती हैं? हमारे रेटिना के अंदर मौजूद होती हैं। कहाँ पर? रेटिना, ठीक है। और रेटिना क्या होता है? इसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं? दृष्टि पटल। क्या बोलते हैं? दृष्टि पटल। क्या बोलते हैं? दृष्टि पटल, ठीक है, ध्यान रखना, दृष्टि पटल, ठीक है, दृष्टि पटल बोलते हैं, ठीक है। दो मिनट रुकना, ठीक है, दृष्टि पटल बोलेंगे इसको।
दृष्टि पटल, ठीक है। और यहाँ पर क्या डिस्कस करने रह गया है, ठीक है, तो अब हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कुछ एमसीक्यू फॉर्मेट में। हमने यहाँ पर अब डिस्कस कर चुके हैं, अब आपको यहाँ पर एमसीक्यू फॉर्मेट में हम यहाँ पर रिवीजन करने वाले हैं, ठीक है। चलो, और यहाँ पर मैंने हिंदी में भी स्लाइड लगाई हुई देख लीजिए। यहाँ पर जो है रेटिना को क्या बोलते हैं, दृष्टिपटल बोलते हैं। यहाँ पर जहाँ पर इमेज बनती है। उसके बाद हमारे, हाँ, एक एक इंपॉर्टेंट चीज़ और जो मिस हो रही थी वो है पक्ष्माभी पेशियाँ। क्या होती हैं? पक्ष्माभी पेशियाँ, जिसे हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में, सिलियरी मसल्स। क्या बोलते हैं? सिलियरी मसल्स। क्या बोलते हैं? सिलियरी मसल्स, ठीक है, सिलियरी मसल्स। ये सिलियरी मसल्स क्या करती हैं? सिलियरी मसल्स का काम होता है कि हमारे लेंस के आकार को छोटा और बड़ा करना, ठीक है। तो पक्ष्माभी पेशियों का काम क्या होता है? सिलियरी मसल्स किससे कनेक्टेड होती हैं हमारे? ये उत्तल लेंस से कनेक्ट होती हैं, ठीक है। जैसे अगर आप दूर स्थित वस्तु को देखेंगे तो इसका आकार कैसा हो जाता है, सिकुड़कर पतला हो जाता है, जिससे आपका दूर का इमेज बन देख पाते हैं, ठीक है। और अगर आप पास की इमेज को देखेंगे तो ये सिकुड़ सिकुड़ जाता है, श्रिंक हो जाता है और कुछ ऐसे आकार का ले लेता है, ठीक है। और ये आकार को यानी लेंस के आकार को बदलने का काम कौन करता है? पक्ष्माभी पेशियां, सिलियरी मसल्स। कौन करती हैं? सिलियरी मसल्स, ठीक है, पक्ष्माभी पेशियां, ध्यान रखना। अगर मैं बात करूं जब जैसे जैसे जो है इंसान बूढ़ा होता है, उसकी उम्र बढ़ती है, तो यही सिलियरी मसल्स क्या हो जाती हैं, यही सिलियरी मसल्स वीक पड़ जाती हैं, जिससे उनका लेंस कमज़ोर हो जाता है और उन्हें दिखाई देना बंद कर देता है। ना तो वे दूर का देख पाते हैं, ना तो वे पास का देख पाते हैं, ठीक है। फिर उन्हें क्या हो जाता है, जो है उन्हें बाईफोकल लेंस यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। जरा दृष्टि दोष हो जाता है उन्हें, क्या हो जाता है, जरा दृष्टि दोष हो जाता है। क्या हो जाता है? जरा दृष्टि दोष हो जाता है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर एक चीज़ और, यहाँ पर जो जैसे जैसे इंसान बड़ा होता है उसकी आँख में, प्यूपल में एक एक प्रॉब्लम आने लगती है, उसे बोलते हैं मोतियाबिंद। क्या बोलते हैं? मोतियाबिंद, मोतियाबिंद, ठीक है। मोतियाबिंद क्या होता है? हमारे आइस में जो होता है क्लाउडी होने लगता है, ठीक है। हमारा जो कॉर्निया वाला जो हिस्सा है वो क्या होने लगता है, क्लाउडी होने लगता है, उसमें धुंधला धुंधलापन आ जाता है, ठीक है, एक वाइटिश कलर आ जाता है, ठीक है। आपने देखा होगा बुजुर्गों की आइज़ में, ठीक है, जिसको कभी मोतियाबिंद हुआ होगा, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि बीचों बीच जो होता है एकदम सफ़ेद सफ़ेद सा दिखाई देता है, ठीक है, ठीक है। तो आगे हम यहाँ पर अब सब कुछ डिस्कस कर लिया, अब हम एम सी क्यू करेंगे, ठीक है। चलो तो यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, एम सी क्यू करेंगे, ठीक है।
देखिए यहाँ पर जिस तरीके से लाइट सबसे पहले कहाँ एंटर करता है, हमारे कॉर्निया से, है ना। तो लाइट का सबसे पहले अपवर्तन कहाँ से होता है, रिफ्रैक्शन कहाँ से होता है, तो कॉर्निया से होता है, ठीक है। तो इस तरीके से लेंस से जाते हुए कहाँ पर बनेगा हमारा इमेज, हमारा इमेज रेटिना पर बनता है। कहाँ पर बनता है, रेटिना पर बनता है, ठीक है, ध्यान रखना। आगे हम एमसीक्यू के माध्यम से भी और कुछ जो छूट गया होगा वो डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो तो हम स्टार्ट कर लेते हैं एमसीक्यू सीरीज़, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, मानव आंख किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनाती है? The human eyes form the image of an object at its, ठीक है। क्या वो कॉर्निया पर बनाती है, आयरिस पर बनाती है, पुतली प्यूपिल पर बनाती है, रेटिना पर बनाती है, ठीक है, या दृष्टिपटल पर बनाती है? तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, रेटिना। क्या हो जाएगा, रेटिना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का उपयोग किया जाता है? Which lens is use to correct far sightedness, ठीक है। फार साइटेडनेस क्या होता है और नियर साइटेडनेस क्या होता है, पहले आप बताइए क्वेश्चन, फिर मैं समझाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन है आपके उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण यूज़ किया जाता है, कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ किया जाता है, यहाँ पर दर्पण लिख गया है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। और अवतल दर्पण यूज़ किया जाता है, बाईफोकल लेंस यूज़ करा जाता है, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है, तो वो यूज़ किया जाता है कॉन्वेक्स लेंस यूज़ किया जाता है। क्या यूज़ किया जाता है, कॉन्वेक्स लेंस यूज़ किया जाता है, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपका कॉन्वेक्स लेंस है और ये आपका कॉनकेव लेंस है, ठीक है। आपको अगर यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट को दूर देखना है, जब आपको मायोपिया हो जाता है तो आपको यहाँ पर करेक्ट करने के लिए डॉक्टर क्या लगाता है, कॉनकेव लेंस, ठीक है। आपके चश्मे में कॉनकेव लेंस। अगर आपको दूर का दिखता है और पास का नहीं दिखता है तो आपका जो करेक्शन होगा वो किस लेंस से होगा, कॉन्वेक्स लेंस से होगा। किस से लेंस से होगा, कॉन्वेक्स लेंस से होगा, ठीक है। चलो तो आगे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। रेटिना और ऑप्टिक तंत्रिका का वो जंक्शन जहां संवेदी कोशिकाएं या तंत्रिकाएं नहीं पाई जाती उसके रूप में जाना जाता है। The junction of the retina and the optic nerves where sensory nerves cells are not found is known as. यानी कुल मिला के ये बताना है कि रेटिना की ऐसा कौन सा जंक्शन है जहां पर कोई भी कोशिकाएं नहीं होती हैं, है ना, यानी कि रॉड्स एंड कोन्स नहीं होती हैं, जहाँ पर इमेज फॉर्मेशन नहीं होती है, जहाँ पर अगर इमेज फॉर्मेशन बनेगी तो वहाँ पर, मतलब जहाँ पर प्रकाश की लाइट पड़ेगी तो वहाँ इमेज नहीं बनेगी, आपको धुंधला दिखाई देगा, ठीक है।
ऑप्शन क्या है? क्या वो आँख का धब्बा कहा जाता है, आई स्पॉट, या लेंस पॉइंट बोलते हैं, या फिर ऑप्टिक जंक्शन बोलते हैं, या फिर अस्पष्ट जगह ब्लाइंड स्पॉट बोलते हैं। तो अभी डिस्कस किया था हमने, बिल्कुल सही। तो आंसर क्या हो जाएगा? ब्लाइंड स्पॉट। क्या बोलते हैं उसको? ब्लाइंड स्पॉट बोलते हैं। वो इस हिस्से में रहता है, ठीक है, ठीक है, अभी बताया था इस, इस, इस हिस्से में एक्चुअल में कोई भी तंत्रिका तंत्र नहीं पाई जाती, यहाँ पर रॉड्स एंड कोन्स नहीं पाए जाते, जिससे यहाँ पर कोई भी लाइट डिटेक्ट नहीं होती और हमें उस, वो वस्तु हमें धुंधली दिखाई देती है, ठीक है, इमेज फॉर्मेशन नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन भी लिखा हुआ है कि ठीक है, वाइट स्पॉट रेटिना पर एक क्षेत्र होता है जहाँ पर तम, तं, संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं नहीं दिखाई देती, ठीक है, यहाँ पर कोई भी सेंसरी नर्व्स नहीं होती हैं, ठीक है। आगे डिस्कस करते हैं, मानव आँख में कॉर्निया क्या है? What is the cornea in human eyes? क्या वो एक प्रकाश संवेदी संवेदनशील स्क्रीन है? It is a light sensitive screen, एक मांसपेशी डायफ्राम है, it is a muscle diaphragm, या रक्त वाहिका कोशिकाएं हैं, या कंटेन ब्लड सेल्स, प्रोटीन और कोशिकाओं से बना होता है, इट कंपोज ऑफ प्रोटीन और सेल्स, ठीक है। तो आपको बताना है कि कॉर्निया क्या है। तो, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो कॉर्निया राइट ऑप्शन क्या हो जाने वाला है आपका? तो ये एक लाइट सेंसिटिव है, ठीक है। तो रेटी कॉर्निया क्या है? एक, एक तरीके का लाइट सेंसिटिव यहाँ पर स्क्रीन है। क्या है? एक light sensitive screen. Hypermetropia is known as, ठीक है, हाइपरमेट्रोपिया को जाना जाता है, ठीक है। तो हाइपरमेट्रोपिया को किस नाम से जाना जाता है? निकट दृष्टि दोष, नियर साइटेडनेस के नाम से, या ऑप्शन बी दूर दृष्टि दोष फार साइटेडनेस से, या ऑप्शन थ्री जरा दृष्टि दोष प्रेसबायोपिया से, या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो हाइपरमेट्रोपिया को आप फार साइटेडनेस के नाम से भी जानते हैं। इसमें आपको दूर का तो अच्छे से दिखाई देगा लेकिन पास का नहीं दिखाई देगा। इसके लिए आपको डॉक्टर कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करने को बोलता है, ठीक है। आपके चश्मे में कौन सा लगेगा? कॉन्वेक्स लेंस लगा के आपके फार साइटेडनेस वाली प्रॉब्लम दूर हो जाती है, ठीक है। आगे बात करें हम लोग यहाँ पर, colour vision in human eyes is the function of photo receptor cells is named. मानव आंखों में रंग देखना फोटो रिसेप्टर कोशिकाओं का कार्य जिसे कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखना कि रंग को देखने का काम कौन करता है? रॉड्स करती हैं, कोन्स करती हैं, या ब्लाइंड स्पॉट, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? तो वो हो जाएगा कोन्स। क्या हो जाएगा? कोन्स, ठीक है। तो कोन्स करती हैं। और रॉड्स क्या करती थी? वाइट एंड ब्लैक। क्या करती थी? वाइट एंड ब्लैक को डिटेक्ट करने का काम करती हैं, ठीक है। और शंकु क्या करती हैं? हमारे प्राइमरी कलर आर बी और जी को करती हैं, रेड ब्लू ग्रीन को डिटेक्ट करती हैं, ठीक है। आगे डिस्कस करते हैं।
ठीक है, the the common refractive defect of human vision myopia is known as the near sightedness can be corrected by use, यानी कि मानव दृष्टि में, ठीक है, जब आपको निकट दृष्टि दोष हो जाता है, ठीक है, तो इसके लिए डॉक्टर कौन सा लेंस आपको प्रेफर करता है? बेलनाकार लेंस, सिलेंड्रिकल लेंस, अवतल लेंस, कॉन्वेक्स कॉन्केव लेंस, या ऑप्शन थ्री उत्तल लेंस, कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, या इनमें से कोई और। ठीक है, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? आपको निकट दृष्टि दोष के लिए आपको वो कॉन्केव लेंस यूज़ करने बोलेगा। क्या बोलेगा? कॉन्केव लेंस प्रेफर करने बोलेगा, ठीक है, अवतल lens. Where does the most refraction for light rays entering the eyes occur? आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश किरणों का अपवर्तन सबसे अधिक कहाँ पर होता है? On the outer surface of the cornea, कॉर्निया की बाहरी सतह पर, आंख के लेंस पर, ऑन द आइज लेंस, जलीय द्रव्य में, in the aqueous humour and retina पर, ऑन द रेटिना, ठीक है, रेटिना। तो यहाँ पर बताना है कि प्रकाश किरणों का सबसे ज़्यादा रिफ्रैक्शन रिफ, यानी कि अपवर्तन कहाँ पर होता है? तो याद रखना यहाँ पर होता है ऑन द कॉर्निया के बाहरी सतह पर। याद रखना कॉर्निया के बाहरी सतह पर सबसे पहले लाइट कहाँ पर एंटर करती है? कॉर्निया से एंटर करती है, ठीक है। चलो आगे डिस्कस करते हैं। The thin membrane in the eyes through the which light enter is known as, आंखों में वो पतली झिल्ली जिसके माध्यम से प्रकाश प्रवेश करता है, क्या वो आंख की पुतली कहलाती है, या पुतली प्यूपिल कहलाती है, आइरिस कहलाती है, या फिर कॉर्निया कहलाती है, या एक्वस ह्यूमर, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? कॉर्निया। क्या हो जाएगा? कॉर्निया। इसी के माध्यम से क्या होता है, आंख में कोई भी प्रकाश प्रवेश करता है, ठीक है। तो सबसे पहले कहाँ प्रवेश करता है? सबसे पहले एक क्वेश्चन बनेगा एक और, एक इसी को दूसरे तरीके से पूछ सकते हैं कि बताओ आंख का कौन सा हिस्सा जब जहाँ जिसमें सबसे पहले प्रकाश एंटर करता है, तो वो है कॉर्निया, ठीक है। ऐसी स्थिति जिसमें व्यक्ति की आंख का लेंस धीरे धीरे धुंधला हो जाता है, जिससे धुंधली दृष्टि हो जाती है, ठीक है। तो वो कंडीशन बताना है जब किसी भी पर्सन की ग्रेजुअली जो होती है आंख क्लाउडी हो जाती है, उसे ब्लर दिखने लगता है, तो उस प्रॉब्लम को, उस इफेक्ट को, उस बीमारी को क्या बोलते हैं, ठीक है। क्या उसको हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं, दूरदृष्टि दोष, या निकट दृष्टि दोष मायोपिया बोलते हैं, या मोतियाबिंद कैटरेक्ट बोलते हैं, या जरा दृष्टि दोष प्रेस्बायोपिया। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, जहाँ पर तो उसमें उस व्यक्ति को हो चुका है मोतियाबिंद कैटरेक्ट, तो इसके लिए कैटरेक्ट ऑपरेशन भी किया जाता है, ठीक, ठीक है। तो ध्यान रखना यहाँ पर कैटरेक्ट में कॉर्निया वाले हिस्से को ही ट्रांसप्लांट बदला जाता है ऑपरेशन में, ठीक है। मोतियाबिंद में कैटरेक्ट में ऑपरेशन करके ऊपर कॉर्निया वाले हिस्से को ही यहाँ पर बदला जाता है, यानी किसी भी व्यक्ति की जो आइज़ को डोनेट किया जाता है वो कॉर्निया वाले पार्ट को ही यहाँ पर डोनेट किया जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। और जब किसी भी इंसान की डेथ हो जाती है तो उसके जो है बदल दिया जाता है, जिसको भी यहाँ पर डोनेट करना होता है वो दे सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये कॉर्निया वाले पार्ट को ही देता है, ना कि पूरे आइज़ वाले हिस्से को, ठीक है। और ध्यान रखना जिस व्यक्ति को संक्रामक बीमारी है, ठीक है, ट्रांसमिटेड डिसीज़ से अफेक्टेड है, तो वो अपनी कॉर्निया को डोनेट नहीं कर सकता, ठीक है। नेक्स्ट, मानव आँख में कामकाज के लिए जिम्मेदार प्रकाश की घटना, the phenomena of light responsible for the working of the human eyes. क्या रिफ्रैक्शन होता है, ठीक है, परावर्तन रिफ्लेक्शन होता है, अपवर्तन रिफ्रैक्शन होता है, या फिर पावर ऑफ एकोमोडेशन, या दर्शन की दृष्टिता परसिस्टेंस ऑफ विजन। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? रिफ्रैक्शन। क्या हो जाएगा? रिफ्रैक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो लाइट का अपने रास्ते से मुड़ जाना ही क्या कहलाता है? रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन। ये कहाँ पर होता है? कॉर्निया वाले हिस्से से होता है, ठीक है। चलो आगे डिस्कस करते हैं। मानव आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा किसके द्वारा कंट्रोल होती है? The amount of light entering the human eyes is controlled by, क्या वो सिलियरी मसल्स हैं, क्या वो पुतली है, प्यूपिल है, कॉर्निया है, या फिर आयरिश है, ठीक है। तो लाइट मानव आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा किसके द्वारा कंट्रोल होती है? तो वो है, ध्यान रखना, वो हो जाएगा आपका आयरिश। क्या हो जाएगा? आयरिस हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका? आयरिस। ध्यान रखना आयरिस हो जाएगा ऑप्शन। क्या हो जाएगा? आयरिस। अगर आयरिस ना हो तो फिर पुतली होगा, ठीक है, ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि आयरिस ही प्यूपिल के माध्यम से क्या करता है? लाइट को अंदर आने से रोकता है, ठीक है, ध्यान रखना। मानव आंख के रेटिना द्वारा निम्नलिखित छवि बनती है। The image formed by retina of human eyes. Option है आभासी और खड़ी बनती है, वर्चुअल और इरेक्ट बनती है, वास्तविक और उल्टा बनती है, रियल इन्वर्टेड बनती है। ऑप्शन सी आभासी उल्टा, वर्चुअल और इन्वर्टेड बनती है। ऑप्शन डी वास्तविक और सीधा, रियल एंड इरेक्ट बनती है, ठीक है, अभी डिस्कस किया था। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा रियल और इन्वर्टेड बनती है, वास्तविक और उल्टी बनती है, ठीक है, वास्तविक और उल्टी बनती है हमेशा, ठीक है, और रेटिना पर बनती है। नेक्स्ट ऑप्शन है निम्नलिखित में से आंख का कौन सा भाग आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को कंट्रोल करती है? Control the amount of light entering the eyes, ठीक है, हमारी आंख में जाने वाले प्रकाश को कौन कंट्रोल करता है? आयरिस, कॉर्निया, पुतली। ये शायद रिपीट हो चुका है क्वेश्चन, ठीक है, तो कौन कौन हो जाएगा वो? आयरिस हो जाएगा, ठीक है। तो आयरिस किसके माध्यम से करती है? प्यूपिल के माध्यम से, ठीक है। आगे डिस्कस करते हैं। मानव नेत्र में किस प्रकार का प्राकृतिक लेंस पाया जाता है? Which type of natural lens is found in the human eyes? Option A उत्तल lens, concave lens, option B अवतल lens, concave lens, option C bifocal lens, ठीक है, या इसमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आँख के अंदर किस प्रकार का प्राकृतिक लेंस पाया जाता है? तो वो कॉन्वेक्स लेंस। कौन सा? कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, जिसे हम उत्तल लेंस भी बोलते हैं।
इंसान की आंखों के लेंस को बड़ा और छोटा करने का काम किस भाग का होता है? Which part of the human eye is responsible for enlarging and reducing the lens of human eyes, human eyes, ठीक है। तो हमारे आँख के अंदर जो मौजूद था उत्तल लेंस, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस, इसको छोटे और बड़े करने का काम किसका होता है, ठीक है। तो इससे कनेक्टेड होती हैं सिलियरी मसल्स, जिसे पक्ष्माभी पेशियां भी बोलते हैं, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी, सी राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो बस यहाँ पर, यहाँ पर सीरीज़ खत्म हो चुकी है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल vinay wisezone study को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।